फ्रेंड्स नमस्कार, मैं BK DUTTA. आज के मेरा यूट्यूब चैनल में एक टॉपिक्स डालेंगे। ये टॉपिक्स होता है CTRB के असेंबली, मतलब CARTRIDGE TEPERED ROLLER BEARING के में जो असेंबली होता है उसमें क्या क्या रहता है, छोटा से एक वीडियो डालेंगे वो आप लोगों को समझाने के लिए। तो वीडियो पूरा देखिए, वीडियो अच्छे लगे तो लाइक दीजिए, कुछ ज़रूरत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, और चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, लाइक देना ना भूलिए, बेल आइकन दबाना ना बिल्कुल भूलिए। तो चलिए मैं आप लोगों को ये BEARING के ऊपर में देखिए, ये CARTRIDGE TEPERED ROLLER BEARING के असेंबली के ऊपर में आप लोगों को थोड़ा से पार्ट्स के नाम बता रहे हैं, ज़्यादा नहीं थोड़ा से देखते रहिए। BEARING CTRB wheel set and axle box with cartridge taper roller bearing hundred M M के व्हील में बैठते हैं। CASNUB 22 W में नौ सौ छप्पन एम एम के होते हैं जो कि व्हील, और दोनों के कंडमिंग इसमें हज़ार एम एम के होते हैं। और CASNUB 22 जो है डब्लू में, उसमें आपको नौ सौ छप्पन एम एम में, लेकिन दोनों कंडमिंग नौ सौ छः एम एम में। BEARING का साथ में व्हील का ताल्लुका था, एक्सेल का ताल्लुका था, इसीलिए ये डाया मैंने बताया है। तो चलिए अब व्हील में मैं, अब BEARING में मैं आते हैं। इस वीडियो में मैं CARTRIDGE TEPERED ROLLER BEARING के असेंबली और इसके जो फॉल्ट होते हैं उसके बारे में बात करेंगे। ये सामने में तो आप देख रहे हैं, ये एडोप्टर बैठा हुआ है, ये इलेस्टोमेटिक पैड है, ये CARTRIDGE TEPERED ROLLER BEARING है, ये फेस प्लेट है, ये हाइट आपको टेंशन के बोल्ट है, स्टार्ट बोला जाता है, लॉक प्लेट है, ये कैप के साथ में लॉक प्लेट है। लेकिन इसके अंदर में भी और कुछ पार्ट्स है जो कि ये पूरा BEARING के असेंबल होता है। ये जो आप देख रहे हैं ये BEARING के बॉडी है। ये इधर आपका बैकिंग रिंग होता है BEARING में, ये बैकिंग रिंग इधर एक होता है, और ये पोर्शन आपको जहां आपको एडोप्टर बैठा है ये घूमते हैं, ये आपको BEARING का बॉडी होता है। BEARING मैं फोटो डाल देंगे साथ में और अच्छा से समझ में आएंगे। इधर आपको एक्सेल एंड कैप बोला जाता है, और देखिए ये हाई टेंशन बोल्ट इसमें लगा है, ये लॉक पिन है। आज इसके ऊपर में वीडियो डालने का कारण है, इसके फॉल्ट कुछ होता है उसके ऊपर में भी वीडियो मैं बताऊंगा, इसी वीडियो में देंगे। इसमें नौ दस किस्म के फॉल्ट होते हैं। पहला होता है हॉट एक्सेल हॉट बॉक्स।
तो क्या होता है, गाड़ी चलते हैं आपके और चलते चलते ये BEARING में कुछ तकलीफ होने से या तो इसके अगर कुछ सामान को BEARING के ऊपर में प्रेशर आते हैं तो BEARING गर्म होते हैं और हॉट बॉक्स होता है, मतलब हॉट एक्सेल हॉट बॉक्स एक आपको आते हैं। जब BEARING आपको जैम घूमते हैं उस टाइम में एक साउंड मिलता है, एबनॉर्मल साउंड आते हैं, तो मतलब इसके BEARING के अंदर में जो रोटर है वो रोटर शायद ख़राब हो गया होगा। उसको रोलर बोला जाता है, रोटर नहीं सॉरी रोलर रहता है। हम्म, तो रोलर में कुछ प्रॉब्लम आने से ये एबनॉर्मल साउंड आ सकते हैं। ये आउटर कैप अगर पकड़ लीजिए कुछ कारण से लूज होते हैं, ब्रोकन होते हैं, क्रैक होते हैं, तो उस टाइम में आपको ग्रीस लूज लीक होने का सिंबल मिलता है। ये एक बीमारी, इस तरीके की एक बीमारी है। इसमें फ्रंट में एक रिंग रहता है, अगर वो ख़राब होता है तो उसमें से भी आपका ग्रीस लीक होने का और BEARING ख़राब होने का चांसेस होते हैं। जो आप एंड कैप के स्टार्ट देखते हैं, ये अगर ठीक से टाइट नहीं होंगे, अगर लूज़ होंगे या तो बेंड होंगे, उसके कारण से भी आपको BEARING ख़राब हो सकते हैं। देखिए ये साइड फ्रेम की है, ये अगर नहीं रहता है तो उसमें भी आपका BEARING के प्रॉब्लम आ सकते हैं। इधर एक रिटनर नट रहता है, इस सिस्टम में नहीं है, ये पुराना होगा, अपडेट में इधर रिटनर बोल्ट एक तो रहता है, ये रिटनर बोल्ट अगर नहीं रहेंगे उसमें भी आपको BEARING में प्रॉब्लम आ सकता है। एक्सेल बॉक्स में कुछ अगर क्रैक होता है या तो कुछ भी होता है, उसके कारण से भी BEARING ख़राब हो सकते हैं। और BEARING का इसमें आप लोग जानते हैं इनर रेस आउटर रेस रहता है, जिसमें रोलर बैठा रहता है, तो इनर रेस और आउटर रेस में कुछ अगर प्रॉब्लम होता है तो उसमें एक्सेसिव लोड में भी BEARING ख़राब हो सकता है। तो बीमारी BEARING का इस तरीके से होता है। और एक जो होता है ये BEARING कोई भी कंडीशन में कुछ भी कारण से ख़राब हो सकता है। तो ये सब फॉल्ट आपके BEARING के ऊपर में आते हैं। अब BEARING का पार्ट्स जो है, मैं एक तो पिक्चर डाल देंगे तो आप लोगों को थोड़ा सा आराम से समझ में आएंगे। तो शायद इस वीडियो आप लोगों को इस तरीके से समझ पाए हैं कि BEARING में क्या-क्या असेंबली रहता है। और ये CARTRIDGE TEPERED ROLLER BEARING है, हमारा गुड्स में लगता है ये टाइप का BEARING, और मेरा एलएचबी कोच में भी लगता है इस टाइप का BEARING, लेकिन टाइप थोड़ा सा अलग है उनके। और हमारा जो कोचिन में है आईसीएफ में वो स्फेरिकल रोलर BEARING और डबल, डबल इसमें रहता है, चौदह चौदह अट्ठाईस रोलर उसमें रहते हैं।
तो चलिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दीजिए, कुछ जानकारी है ज़रूरत तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, चैनल पे नया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो और डालेंगे एलएचबी का ऊपर में है, जो कि एलएचबी में कोई ने पूछा मेरे को सिंगल पाइप होता कि नहीं, अगर होता है तो कैसी, तो खाली एफपी पाइप में चलेंगे कि या तो बीपी पाइप में चलेंगे। एफपी पाइप तो चल नहीं सकता, लेकिन बीपी पाइप एफपी पाइप दोनों ज़रूरत है। उसके ऊपर मैं वीडियो मेरा डालना है और टाइप ऑफ वागन का ऊपर में मेरा बहुत सारा वीडियो बाकी है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे को वागन थोड़ा फ्री मिल जाए तो एक एक का ऊपर में मैं वीडियो डालते रहेंगे और आप लोगों को एक एक का रेमेडी मिलते रहेंगे। आजकल आप लोग जानते हैं कि लोड एम्प्टी डिवाइस जो है अब वो एक नया न्यूमेटिक सिस्टम में आया है, उसके ऊपर में वीडियो डालेंगे, लेकिन गाड़ी होना चाहिए मेरे पास फ्री में। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करिए, कब तक हो रहा मैं कोशिश कर रहा हूँ। तब तक सुस्त रहिए, सुरक्षित रहिए और thank you for watching my video and have a good day.